अपने बीच बारतिय जनता पार्टी के राष्ट्रे महामंत्री माननिय विनोत तावरे जी हैं, हमारे उत्तर प्रदेश के उपमुख मंत्री माननिय ब्रजेश पाठक जी हैं, उत्तर प्रदेश के यसस्वी प्रदेश अध्यक्ष माननिय भूपेंद्र चौधरी जी हैं, हमारे प्रभक्ता माननिय प्रीम सुकला जी, पंडित कृष्ण कुमार सर्मा जी और जफर इसलाम जी हैं, निरंतर माननिय प्रदान मंत्री जी के नत्रित्तों में, प्रतेक छेत्र से, राजनेतिक सामाजी कार्ज करता, वरिस्ट नेता, विकास यात्रा को अपना समर्थन देने के लिए, भारतिय जनता पार्टी की सदस्ता ग्रहन कर रहे हैं, इसी क्रम में, उत्तर प्रदेश के बहुत ही वरिस्ट नेता, बहुजन समाज पार्टी के राष्टिये महासचिव रह चुके, चिर परचित नाम स्वर्गिय गांधी आजाज जी की पुत्रवधू, और लालगंज लोकसभा से 17 मी लोकसभा में, आप सांसद हैं, स्रीमती संगीता आजाज जी और उनके पतिदेव स्री आजाज अरी मर्दन जी, जो पूर विधान सभा के सदस हैं, आज पार्टी की सदसता ग्रहन कर रहे हैं, और देश का एक परिचित चहरा, जिस चहरे ने नारी सक्ती की लराई लरी है, जिस चहरे ने सरक से न्याले तक उस आवाज को दस्तक दी है, जिस आवाज के परिणाम सरूप कई लोगों को अपने जीवन का नणे मिला है, ऐसी सीमा कुसवहा जी सुप्रिम कोट की वरिष्ट अधिवक्ता, जिन्होंने निर्भया केस का पक्ष रखा है, जिन्होंने स्रधा केस का पक्ष रखा है, आज भारतीय जनता पार्टी की सदसता ग्रहन कर रही है, मेरा विनमर निवेदन है माननिय विनोत ताउरे जी से, माननिय भुपेंच चौधरी जी से, माननिय ब्रजेस पाठक जी से, माननिय मिथलेश कुमार जी राज्यसभा सांसद हैं, और हमारे प्रवक्ता त्रह से किया पार्टी की सदस्ता पत्र देकर, आज पार्टी का झाल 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 पार्टी के इस राष्ट्रिय मंच पर मैं आनुनाई करूंगा माननिय राष्ट्रिय महमंत्री स्री विनोत तावरे जी से कि पार्टी के इस मंद से अपने नए साथियों का अभिबादन करें और संबोधित करें माननिय विनोत तावरे जी पार्टी उत्तरपीदेश के सर्मानिय अध्यक्ष उत्तरप्रदेश सरकार के सर्मानिय उप्व मुक्यमंत्री पार्टी के सभी प्रवक्ता और आगधि पार्टी में प्रविश्क करने वाले सभी मानने वर मुझे रखता है कि संगीता आजाज जी है उनके सही योगी है सीमा जी है और संगीता आजज जी तो आज अपने आपको सही माईने में आजाज मान दियोंगी कि जनता के काम के लिए कारिय के लिए आधनिय नरेदर मोदी जी के नित्रुत्व में अभी वो अपना एक सामाजिक राजनेतिक युगदान देने वाली है और मैं इतना पक्का कहना चाहता हूँ कि संगिदा जी आपके ख्षमता का पूरा उप्योग भरतिय जन्ता पार्टी उत्तर प्रदेश हो देश हो इसके लिए जो काम आधनिय मोदी जी के नित्युत में हो रहा है उसमें आपका पूरा योगदान हम लेंगे आपके ख्षमता को पूरा मौका भी आ मिलेगा ऐसे ही सीमा कुश्वा जी जो एक परचित नाम है और मैं मानता हूँ कि जब आधनिय मोदी जी नारी सम्मान के अनेक गतिविदिया अनेक करेकर्म कर रहे हैं उस समय सौवा ही कहें कि एड़ोगेट सीमा जी जैसी एक करेकरता प्रोफेशनल जो है वो इसमें अपना भी योगदान देना चाहती है और आज इसलिए बारतिय जनता पाटे में वो सक्रिय रूप से आज उनने प्रवेश किया है तो उनकी सभी प्रतिबावं का बारतिय जनता पाटे के द्वारा चोक कलपना नारी सम्मान की और बाकी कानून की हम सोच रहे हैं उसमें उनका योगदान इसमें हम जरूर लेंगे पूर्वा विदायक जी भी आ रहे हैं सबका मैं स्वागत करता हूं और हमारे उपमुक्यमंतरी मजजेश जी कुछ इस समय पर कहना चाहे भारती जन्ता पार्टी के केंदरी काराले में भारती जन्ता पार्टी के सरदस्ता के इस कारिक्रम में हमारे बीच में उपस्तित हैं भारती जन्ता पार्टी के राष्टी महासचिव वरिष्ट निता आधनी बिनोत तावले जी भारती जन्ता पार्टी के उत्तर इसके अध्यक्त से आधनी भूपेंचे उद्री जी, हमारे संजे मयूग जी, प्रेम सुकला जी, सर्मा जी, इसलाम साब और हमारे सांसद आधनी मिथलेश जी, भारती अंता पार्टी जोईन करने वाली आधनी बहन संगीता आजाद जी, जो लाजगन लोग सबाचेत से सांस आधनी आजाद अरिमर्दन जी, जो मानी बिधायक रहे हैं, और आधनी सीमा कुसवाह जी, जो वरिष्ट अधिवक्ता हैं सर्वच नियाले में, मैं सभी का हिरदे से स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ, अपनी केंदरी नितत्रु का हिरदे से आभार पकट करता कि भारतियन्ता पार्टी के परिवार को बढ़ाने में आपने अन्मती प्रदान की सदस्ता ग्रहन कराई है तीनों लोगों का अपने अपने छेतर में बहुत बड़ा योगदान है सीमा कुस्वाहा जी एक बड़ा नाम है मैं कह सकता हूं मैलाओं के लिए संघर्ष करने वाल उन्होंने छेतर के साथ साथ विविन मुद्दों पर महिलाओं के संबन में तथा देश की प्रदेश की अन्य समस्याओं के बारे में भी लगतार काम किया है ऐसी वहन संगीता आजाद जी आजाद अरी मर्दन जी आप सभी का मैं स्वागत करता हूं उम्मीद करता हूं कि आप सब भारती अंता पार्टी के रीतिय नितों को आगे बढ़ाने में मानी पधानमंतिर नरेद मोदी जी के जो विक्सित भारत का संकल्प है उसे पूरा करने में हम सब लोग ताकत से जुटेंग आप सबका अपने मीडिया के सभी भाई बहनों को बहुत बहुत आभार धन्यवाद मेरा विनम्र निवेदन है ओजस्वी प्रदेश अध्यक्ष मानने भूकेंची आधरी जी से बारतियंता पार्टी के रास्टे कारले में इस कारकरम में उपस्तित बारतियंता पार्टी के रास्टी महमंत्री आधरने बिनोत तावड जी प्रदेश के यससी मुख्य मंत्री उपमुख्य मंत्री विर्जेश पाठक जी हमारी पार्टी के प्रवक्ता अधर्ने प्रेम सुकला जी, जफर इसलाम जी, केके सर्मा जी, सरी संजे मुईग जी, राइसवा के सांसद आधर्ने मितले जी और जो आज हमारे परिवार का हिस्सा बनने जा रहे हैं ऐसे आधर्नी बहन शांसद संगीता आजाज जी उनके पती पूरविधायक आजाद अरिदेमन जी और सुपरिंग कोट की वरिष्ट अधिवक्ता वेहन सीमा कुषबा जी मैं आप सब का स्वागत करता हूँ और आप सब लोगोंने माने प्रधान मंत्री जी के नेतरुत में चलने वाली विकास यात्रा के साथ जुड़ने का निर्णे किया है क्योंकि हम लोग आज चुनाब की देहलीच पर खड़े हैं और हमारी सरकार उन्हें चाहे केंदर की सरकार हो चाहे राज्यों की सरकार है हूँ माने प्रधान मंत्री जी के नेतरुत में आम आदमी के जीवन को सुधारने के लिए समाज की अलग-अलग वर्गों के लिए विसेश कदम उठाए हैं जिसका प्रभाव आज समाज में दिखता भी है और माने प्रधान मंत्री जी का जो संकल्प है भारत को विक्षित राष्ट बनाने का हम सब लोग उसके साथ जुड़कर उस अभिहान के साथ जुड़कर माने प्रधान मंत्री जी के संकल्प को पूरा करेंगे और लोकसभा में जो हम सब कार संकल्प है अब की बार 400 पार का हम सब लोग मिलकर उस संकल्प के साथ आगे बढ़ेंगे हमारे परिवार का हिस्सा बनने वाले तीनों लोग समाजिक राजनितिक छेतर में एक बड़ी हस्ती हैं पूर्व उत्र पूरदप के अंटर पूरल्वी उत्तर प्रदेश में गांधी आज ऐगे ऐद जी का एक बड़ी वरासत है समाज के जीवन में संगर्ष करने वाले गांधी आज़ाद जी की आज बिरासत को बढ़ाने वाली हमारी बेहन सीम संगीता आज़ाद जी और अज़िमन जी आज उपस्तित है उन्होंने बहुत बड़ा निडने लिया है और भारतियंता पार्टी परिवार और हम सब लोग मिलकर भारतियंता पार्टी उत्तर प्रदेश की ओर से उनका स्वागत और अभिनिंदर एक बार पुने करते हैं सीमा कुसभा जी का भी हम लोग सम्मान करते हैं उनके निड़ने का और निश्चित रूप से हम सब लोग मिलकर क्योंके भारती अंता पार्टी एक कारेकरता अधारी संगठन है और हम लोग संगठन के लोग सम मिलकर मोदी जी के नेतुत में बड़े रायनितिक तागत की रू करता हूं और अपने राश्टी महासाची बिनुत्तावडे जी का आधरनी विर्जेस पाठक जी जॉइनिंग कमेटी के राज्ये के प्रदेश के सहयों जगवी हैं उनका भी और मंचा सीन सभी पतादीकारियों का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूं और एक बार अपने सम्वित होने वाले दोनों बहनों का बहुत-बहुत अभिनन्दन करता हूं बहुत बार्तिय जन्ता पाटी के राष्ट्री महामंत्री आदर्नी विनूत तावडे जी, आदर्नी प्रदेश अध्यक्ष भुपेन चौधरी जी, आदर्नी उपमुक्ह मंत्री मानने ब्रिजिस पाथक जी, भार्तिय जन्ता पाटी के प्रवक्तागंड, आदर्नी राजसभा सांस मिधिलिष कठेरिया जी और विडिया बंदू आज मेरे जीवन का एक नया अध्या लिखा जा रहा है मेरे जीवन के एक नई शुर्वात हो रही है और मैं भारत के यशश्वी प्रधान मंत्री युग पुरुष आदंडीय मोदी जी को अभार वेक्त करती हूं जुन्हों ने उनके साथ जुड़ने का मैंने निडने लिया है और साथी साथ बाबा साहब डॉक्टर भीवराम अंबेटकर जी के संस्मरणियों को जिनको उन्होंने पांच समारकों का रूप दिया है मैं आदंडीय मोदी जी का बहुत बहुत आभार वक्त करती हूं जिन्होंने गरीब शोशित वंचित लोगों को सम्मान देने का काम किया है उनको जीवन में नए तरीके से जीने का अध्याय बताया है और जो इतिहास में काली कुरुतियां थी उनको मिटाने का जो संकल्प आदर्नी प्रधान मंत्र जी ने लिया है मैं उनके साथ कारे करने के लिए मैं हमेश करने का काम करूंगी जो विश्वास मुझ पे जताया गया है उस पर घरा उतरने का पुरा प्रयास करूंगी और यह भी कहती हों कि जो भी काम मुझे दिया जाएगा भारती जनता पाटी के सभी कार्यकरताओं के साथ कंदे से कंधा मिला कर उनके साथ सभी काम करने का प्रयास जी आदर्णी अमिट्शा जी माननी प्रदेश अदर्भुपेंच ओधरी जी उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी आदर्णी योगी अधित्यनाथ जी उप्प मुख्य मंतरी केशो प्रसाद मौरिया जी उप्प मुख्य मंतरी माननी ब्रिजेश पाथक जी और भारतिये जनत यकीन दिलाती हूँ कि आपकी बार चार सो पार का जो लक्ष है, जो विकिसित भारत का प्रदान मंतरी जी का संकल्प है, उसे पूरा करने में मैं अपना पूरा सहयोग प्रदान करूंगी, बहुत-बहुत धन्यवाद। मेरा निमेदन होगा सीमा कुस्वाजी से कि आप दो सब्द रखें। में ही मंचपर आसीन आदर्निय उत्तर प्रदेश के उपमुख मंतरी ब्रजेश पाठक जी, आपका सर बहुत-बहुत आभार अपने परिवार का सदस्ट्र बनाने के लिए। साथ में ही मंचपर आसीन आदर्निय भूपेंद्र चौदरी सर उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष आपका सर बहुत-बहुत आभार और बीजेपी के यहाँ पर जितने भी प्रबक्तागर बैठे हैं उन सभी का बहुत-बहुत आभार और साथ में ही रासबासांसद आदर्नि मिथले इस कठेरिया जी का बहुत-बहुत आभार आज मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं उस मोधी परिवार का हिस्सा बनी हूँ जो कि भारत ही नहीं पूरे विश्च को अपना एक परिवार एक कुटम के रूप में देखते हैं जिसमें G20 जो सम्मेलन हुआ उसमें ह इस पार्टी हमारी भारतिय जन्ता पार्टी की एक कारकरता के रूप में शामिल हुई हूँ और हमारी कोशिश ये रहेगी कि इस हमारी भारतिय जन्ता पार्टी में मैं छोटा मोटा जो भी कॉंटिवीशन हो सके मैं देनी की कोशिश करूँगे आदर्णिय प्रधान मंत्री जी के इस नौ वर्सों के कारकाल में महलाएं जितनी शशक्त हुई हैं ये हम सभी के लिए गौरव की बात है और इसलिए उनके कारियों से प्रभावित हो करके मैं भारतिय जंता पार्टी की सदस्य बनी हूँ भारतिय जंता पार्टी के सीस नित्रत आदर्णिय हमारे देश के प्रधान मंत्री शश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत-बहुत आभार आदर्णिय अमिस्ता जी ग्रह मंत्री जी का बहुत-बहुत आभार की इस परिवार का सदस्पनी राष्टियाद्यक्ष आदर्निये नडड़ जी का बहुत बहुत आभार की इस परिवार का में सदस्पनी उत्तर प्रदेश राज्य के आदर्निये सीष्ट नेतरत मानिये योगी आदितनाज जी का बहुत बहुत आभार और उत्तरप्रदेश के उपमुख मंत्री केशोपरसाद मौरिया जी का बहुत बहुत आभार और इस भारतिय जन्ता पार्टी के छोटे से छोटे बड़े से बड़े कार करता का सभी हमारे महनभवों का सभी हमारे आदर्निय सीशनेतरत का बहुत बहुत आभार जिस तरीके से भारतिय जंता पार्टी ने देश की आजादी के बाद जो की महलाओं की बहुत बड़ी आबादी है उनको संसद में उनका 33 परसेंट जो रिजर्वेशन था वो नहीं ही मिला था लेकिन भारतिय जंता पार्टी ने महलाओं को रिजर्विशन दे करके सम्मान देने का काम किया है महलाओं को स्वावी मान से जीना सिखाया है और भारतिय जंता पार्टी जो भी महलाओं के लिए काम कर रही है उसमें इस बेटी सीमा कुश्वा का जो भी कॉंटिविशन होगा मैं करूंगी आप सभी लोगों का मेरे मीडिया बंदों का बहुत-बहुत धाबार इस परिवार का हिस्सा बनके मोधी परिवार का हिस्सा बनके आज मुझे बहुत खुशी महसूस हो रहे हैं बहुत बहुत धन्नवाद नो कोश्यान बाद में अभी मिल रहे हैं अभी पांच बजे मिल रहे हैं पांच बजे मिल रहे हैं